इस इंजेक्शन से गाइस आपका जो रूमेटाइड arthritis होता है या स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है या फिर आपकी जो एलोपेशिया की दिक्कत हो जाती है जिसमें दाढ़ी के बाल जो होते हैं निकल जाते हैं, जिसको एलोपेशिया बारबे कहते हैं, वो प्रॉब्लम इस एक इंजेक्शन से दूर हो सकती है, जिसके बारे में हम आज इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे। Welcome back to the medical Jankari YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे इंजेक्शन के बारे में जो arthritis के लिए यूज़फुल होता है एंड आपकी स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए भी यूज़फुल होता है। सो अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। मेरा नाम है अंकुश और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ऐसी ही हेल्पफुल Medicaljankari आपको हम इस चैनल पर प्रोवाइड करते हैं। एंड हमें इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो अप ज़रूर करें, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं। जिस इंजेक्शन के बारे में हम बात करें उसमें आता है इंग्रेडिएंट्स आपका triamcinolone एसीटोनाइड, बेसिकली इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। एंड ब्रांडेड जो आता है वो kenacort के नाम से आपको मिल जाता है। इस इंजेक्शन को केवल I am दिया जाता है एंड आपको मिल जाता है 40 एम जी में, जो गाइस इस प्रकार से वाइट कलर का वन एम एल इंजेक्शन जो होता है देखने को मिल जाता है। ये ब्रांड दूसरा है बट आपको kenacort में भी आपको इसी तरीके से इंजेक्शन जो होगा वाइट कलर का देखने को मिल जाता है। इंजेक्शन बेसिकली होता क्या है, ये एक कॉर्टिको स्टेरॉइड ग्रुप से देखने को मिल जाता है। बेसिकली एक स्टेरॉइड डिजीज़ होता है। ये उन डिजीज़ में काम करता है जो ऑटो इम्यून डिजीज़ को कहते हैं। बेसिकली आपके इम्यूनिटी सिस्टम को लो करके काम करता है। इम्यूनिटी सिस्टम यानी ऑटो इम्यून डिजीज़ बेसिकली क्या होता है, इस कंडीशन में जो होता है आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो होता है आपकी कोशिकाओं को डैमेज करता है, यानी आपकी असली कोशिकाओं को पहचान नहीं पाता है, जिसकी वजह से उन पर दिक्कत करनी शुरू हो जाती है। और आपकी ऑटो इम्यून डिजीज़ जो होती है, जैसे कि आपका ल्यूपस हो गया, रूमेटाइड arthritis हो गया, कोलाइटिस हो गया एंड थायराइड हो गया, साथ ही साथ आपका जैसे कि एलोपेशिया बारबी हो गया, जिसमें आपके दाढ़ी के बाल निकलने शुरू हो जाते हैं, सर के बाल निकलने शुरू हो जाते हैं। ऐसी कंडीशन में ऑटो इम्यून डिजीज़ में ये इंजेक्शन जो होता है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो बेसिकली इसके बेस्ट यूजेस के बारे में हम बात करें तो ऑस्टियो arthritis की कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है, जो कि एक जॉइंट डिजीज़ है, जिसमें जॉइंट में सूजन आना, दर्द होना, कट कट की आवाज़ आना, ऐसी कंडीशन में इस इंजेक्शन जो होता है वो यूज़ किया जाता है। साथ में आपके स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए, जैसे कि आपका एलर्जिक हो गया, एक्जिमा हो गया, डर्मेटाइटिस हो गया, फंगल हो गया, नॉर्मल खुजली हो रही है, एंड साथ ही साथ एलर्जेटिक अस्थमा की कंडीशन में भी इस इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। कई बार हम कई कई कंडीशन में जो होता है इस इंजेक्शन को अलग अलग कंडीशन में यूज़ किया जा सकता है। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अलग अलग यूज़ करता है एंड एलोपेशिया की कंडीशन में भी यूज़ करता है, यानी जो बाल वगैरह झड़ रहे होते हैं वहाँ पर इस इंजेक्शन को डायरेक्टली किया जाता है ताकि वहाँ पर बाल निकलने शुरू भी हो जाते हैं। एक्चुअल में वर्कफुल होता भी है। एंड एलोपेशिया बारबे, जिसमें दाढ़ी के जो बाल होते हैं, जैसे पैचेस वगैरह जो होते हैं वो निकलने शुरू हो जाते हैं, वहाँ पर भी इस इंजेक्शन को डायरेक्ट अप्लाई किया जाता है, क्योंकि वो भी एक ऑटो इम्यून डिजीज़ होता है, वो देखने को मिल जाता है। कई बार क्या होता है कि नॉर्मली आपके बाल निकलने शुरू हो जाते हैं, उस कंडीशन में इसको यूज़ नहीं करना चाहिए एंड विदाउट डॉक्टर कंसल्ट के भी इस इंजेक्शन का यूज़ नहीं किया जाता है। डोजेस क्या होता है इंजेक्शन का, बेसिकली ज़्यादातर इसको osteoarthritis and skin related problems के लिए यूज़ किया जाता है। स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम जैसे खाज खुजली में तो हम इसको वीकली या ट्विंस देते हैं या फिर दिन में हफ्ते में दो या तीन बार से ज़्यादा हम इसका यूज़ नहीं करते हैं, वैसे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो आपके arthritis की कंडीशन होती है उस कंडीशन में इसको दिया जाता है आई ए यानी इंट्रा आर्टिकुलर इंजेक्शन। लाइक जैसे कि जॉइंट्स होता है तो जॉइंट्स के बीच में इसको डायरेक्टली अंदर की तरफ दिया जाता है ताकि सूजन को, दर्द को कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इस इंजेक्शन के साथ साथ कई बार डेक्सोना का भी कॉम्बिनेशन करके इसको दिया जाता है और डॉक्टर अपने हिसाब से, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इस इंजेक्शन का अलग अलग तरीके से यूज करता है। अब क्योंकि एस्टेरॉयड होता है जिसका काम होता है दर्द को, सूजन को या इन्फेक्शन को कम करना, बट ऑटो इम्यून डिजीज़ की कंडीशन में इसको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। एंड ये आपको टैबलेट के फॉर्म में मिल जाता है, क्रीम के फॉर्म में मिल जाता है एंड वहीं पर जो इंजेक्शन वगैरह के फॉर्म में भी देखने को मिल जाता है। सो गाइज ये तो होते हैं इसके बेस्ट यूज जो आता है triamcinolone एसीटोनोइड इंजेक्शन यानी kenacort के नाम से आपको ब्रांडेड जो होता है वो दिया जाता है एंड ओनली I am injection ये होता है। सो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा सो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें एंड डाउट्स हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड अगर किसी ने आपको ये इंजेक्शन यूज़ किया है या आपने यूज़ किया है, अपना रिव्यू जरूर शेयर करें कमेंट्स में ताकि और लोगों को भी हेल्प मिल सके। सो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.